नमस्कार दोस्तों अमारे यूटूब चैनल प्लंबर एक्सपर्ट राव साब में आप लोगों का स्वागत है और मैं संदी प्याद हूँ आप सभी को अपना नमस्कार करता हूँ आज मैं एक बस छोटी सी सिंपल सी बात मेरे प्लंबर भाईयों को बताना चाहता हूँ कंशिल्ड वाल जो होता है वो कैसे लगा जाता है कंशिल्ड वाल में कई मेरे जो पुराने मित्र हैं दोस्त हैं उन लोगों को तो पता है वो तो एक्सपर्ट हैं लेकिन अब भी हमारी लाइन में कुछ नए-णए प्लंबर आये हैं जिनको अच्छा खासा पता नहीं है नबर उन भाईयों को बताना चाहूंगा ये मेरे पास जोन्सन कंपनी का कंशिल्ड वाल है और इसको मैं कंशिल्ड सिस्टन में लगाऊंगा कंशिल्ड सिस्टन के यानि टोयलेट के फ्लेश टेंक के बाहर इसका यूज ज्यादा तर तो सावर में होता है वैसे लोग लिए या कंशिल्ड सिस्टन में पानी इनलेट होता है उसके बाहर भी लगा देते हैं तो इसमें मेरे दोस्तों क्या होता है इसमें ये एक आप लोग देख रहे हैं जो ये तीर का निशान आप जो देख रहे हैं ना तीर का निशान तो जैसे अगर ये सावर में लगेगा तो ये इस तरह से लगेगा ताकि पानी नीचे से आए और तीर का निशान जो उपर की तरफ एरो दिखा रखा है और उपर की तरफ चला जाए इस बात का ध्यान रखें बस मेन यही चीज़ होती है अगर उल्टा लगा देंगे तो दिक्कत हो जाएगी तो बस ये तीर के निशान की मैं कई बर बताने के बहुत बार मेरे मन में दे लें मैंने सोचा छोटी ची वीडियो बना देता हूँ मेरे दोस्तों के लिए तो दोस्तों ऐसे लाइक और शेयर करते रहें आप लोगों का प्यार बनाए रखें और सब्सक्राइब भी करें बेल आइकन दबाएं हमारे सहयोगी पिछे पिछे बोल रहें तो हमारे सहयोगी का भी हमारा बहुत सहयोग रहता है उनसे बड़े प्यार से रहना पड़ता है तो दन्यवाद दोस्तों अगली वीडियो में जल्दी मिलूँगा में धन्यवाद